दोस्तों आज हम humanity protocol को ज्वाइन करेंगे जो कि एक सेंट्रल ब्लॉकचेन के ऊपर काम कर रहा है, ह्यूमन सेंट्रिक ब्लॉकचेन के ऊपर काम कर रहा है, जिसका Testnet लाइव हो चुका है, जिसे हम परफॉर्म करेंगे, मिस नहीं करना है, ठीक है। इसका देखिए यहाँ पे Testnet इनका जो है कि ये लाइव है, ठीक है। और ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस रोज़ का रोज़ इसमें आके आपको क्लेम करना है और कुछ नया अपडेट आएगा तो फिर हम आपको बताएंगे कि कैसे और कुछ करना है। बस फ़िलहाल में इसमें समझ लीजिए कि ज्वाइनिंग करनी है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं थोड़ा सा इसमें डिटेल बताने से पहले कि इसकी funding यहाँ पे देखिए 31.5 million dollars की इसकी funding जो है वो कंप्लीट हो चुकी है, 25 इन्वेस्टर्स हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा इसको ज्वाइन करना है हमें और यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको इसे जो है कि मेल से बस यहाँ पे आपको अपने वॉलेट से कनेक्ट कर देना है। उसके बाद अपनी Mail id, अपना पर्स, अपने नाम और थोड़ी सी बहुत डिटेल मांगेगी वो डाल के आगे बढ़ा देना है। एक आपको आईडी भी बनाने के लिए बोलेगा, ह्यूमैनिटी आईडी, उसको भी आपको अपनी आईडी को भी बना लेना है। और उसके बाद डेली का डेली आपको क्लेम करना है, समझ लीजिए चेक इन करना है डेली का डेली। वहाँ पे टाइमर भी चलेगा कि आपको कैसे क्या करना है। तो इस Testnet को ज्वाइन करने के लिए सिंपल सा मैं आपको लेके चलता हूँ Telegram Channel पर, जहाँ पे इसका लिंक मिलेगा, वहाँ से आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। Humanity protocol प्रोजेक्ट को ज्वाइन करने के लिए सिंपल सा Telegram Channel पे आप आ चुके होंगे और यहाँ पे सिंपल सा वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा। लिंक को करिएगा कॉपी और आ जाइएगा माइसेस ब्राउज़र में और यहाँ पे एक न्यू पेज लेके सिंपल सा आपने ह्यूमैनिटी का जो लिंक कॉपी किया है उसे पेस्ट करके सर्च कर दीजिएगा। इसको डेस्कटॉप मोड पे ओपन कर लीजिएगा। इस तरह का ओपन होगा तो इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, वॉलेट कनेक्ट वॉलेट और लॉगिन साइन अप मेल से यहाँ पे करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले वॉलेट कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे Metamask सेलेक्ट करेंगे और आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी। अगर आपके Metamask में रिक्वेस्ट नहीं जाती है, कुछ भी नहीं शो करता है तो ठीक है। तो इसको हम क्या करते हैं, desktop mode, desktop desktop site से हटा देते हैं, ठीक है। और अब यहाँ पे कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करते हैं, Metamask सेलेक्ट करते हैं और देखिए डेस्कटॉप मोड से जब हमने हटा दिया तो हमारे Metamask में रिक्वेस्ट चली गई। तो अगर आपका डेस्कटॉप मोड पे जाएगा तो ठीक है, अगर डेस्कटॉप मोड पे नहीं होता है तो इस तरीके से जिस तरीके से होता है उस तरीके से कर लीजिएगा, ठीक है। अब आपके Metamask में ह्यूमैनिटी का, अब आपके Metamask में ह्यूमैनिटी का जो नेटवर्क ऐड होगा, अप्रूवल दे देंगे, अप्रूव कर देंगे, स्विच नेटवर्क करेंगे, स्विच हो जाएगा आपका ये। और यहाँ पे साइन इन मैसेज का ऑप्शन वो दे रहा है तो साइन इन मैसेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कंफर्म करेंगे।
और ये आपका ह्यूमन आईडी वैलिड, और उसके बाद आपको किसने इनवाइट किया है वो शो करेगा। और यहाँ पे पूछ रहा है choose your name for your human ID. आप एक आईडी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं, अपने चैनल का नाम लिख देते हैं ऑनलाइन टू अर्निंग। देखिए ये अवेलेबल शो कर रहा है, ठीक है, सब स्मॉल ही रहेगा, ऑनलाइन टू अर्निंग। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको पूछेगा आपका first name, last name, email ID, confirm वही ईमेल आईडी फिर से आपको डाल फिल करना है, और ऑल फील्ड और ऑल फील्ड ये सब आपको फिल करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। चलिए मैं अपनी डिटेल फिल कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे दिखाता हूँ। ठीक है, मैंने अपनी सारी डिटेल फिल कर ली। अब यहाँ पे सिंपल सा हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और ये हमारा प्रोसेसिंग लिया है। उसके बाद चेक योर ईमेल आईडी बोल रहा है कि आपके ईमेल आईडी में एक मैसेज गया होगा, एक कोड गया होगा, ठीक है। इंश्योर इंश्योर करिए कि आपको कोड जो आया है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक पे क्लिक करके आपको verify do not close the tab window. तो सिंपल सा आप आ जाइए, अपने जो ईमेल आईडी दी है उस ईमेल आईडी को ओपन करिए, ठीक है। यहाँ से बैक करके होम पेज पे आ जाएंगे। देखिए humanity protocol की तरफ से मेल आया हुआ है। सिंपल सा इस मेल को ओपन करेंगे और यहाँ पे वेरीफाई मेल का ऑप्शन शो कर रहा है। देखिए ये नंबर दोनों छिहत्तर छिहत्तर अट्ठासी दोनों में सेम शो कर रहे हैं, छिहत्तर छिहत्तर अट्ठासी। देखिए नहीं, यहाँ पे छिहत्तर छिहत्तर अट्ठासी, वहाँ पे भी छिहत्तर छिहत्तर अट्ठासी शो कर रहा है। तो सिंपल सा जो मेल आया है, वेरीफाई मेल का जो ऑप्शन दे रहा है, इसमें मेल में जो मेल आया हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और मेल जो है कि यहाँ पे वेरीफाइड शो करने लगा है, ठीक है। और वापस से हम इसी पेज पे आते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा सक्सेसफुल यहाँ पे देख सकते हैं लॉगिन हो गया है। इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा और क्लेम, क्लेम जेम्स रिवार्ड का ऑप्शन दे रहा है और यहाँ पे सब कुछ ज़ीरो ज़ीरो शो कर रहा है। रैंकिंग देख सकते हैं कितनी शो कर रहा है। अब यहाँ पे हम, हमें क्लेम रिवार्ड करना होगा। क्लेम, क्लेम जेनेसिस रिवार्ड का ऑप्शन दिया हुआ है। सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। ये अपडेट योर रिवार्ड बटन और ये आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी और यहाँ पे कंफर्म कर देना है।
और ये देखिए आपका रिवार्ड यहाँ पे क्लेम हो गया, ठीक है। अब फिर ये बता रहा है कि कितने समय बाद आप वापस से क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए 250 आर डब्ल्यू टी यहाँ पे बैलेंस शो करने लगा है। तो इस तरीके से आप फिर इसे क्लेम कर पाएंगे, ठीक है। जब ये अपडेट होगा आपका टाइम यहाँ पे चलता रहेगा, उस टाइम के बाद आप इसे क्लेम कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ही क्लेम करना है और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे आपको पॉइंट इकट्ठा करने हैं ताकि आप इनके airdrop के लिए एलिजिबल हो सकें। तो आ, हो सकता हो कि आप में से बहुत सारे लोगों ने इसे ज्वाइन कर लिया होगा, तो ज्वाइन कर लिया है तो करते रहिए। अगर ज्वाइन नहीं किया है, मिस किया है आपने इसे, तो आप इसे अभी वीडियो देख के ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, फिलहाल में और भी कुछ अपडेट आएगा तो फिर हम आपको बताएंगे। फिलहाल में इतना ही काम करना है। और तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।